Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। एप्पल ने iPhone XR यूज़र्स के लिए एक नया अपडेट रोल आउट करा है। 17.3 का ये नया लेटेस्ट अपडेट है। अपडेट का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है और बहुत बहुत से नए फीचर्स एप्पल ने इंक्लूड करे हैं इस नए अपडेट में। और इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा इसके नए फीचर्स के बारे में और नए चेंजेस के बारे में कि iPhone XR पे ये जो अपडेट है कौन-कौन से नए चेंजेस लेकर आया है। तो मेक श्योर रखें कि इस वीडियो को ज़रूर वॉच करें अगर आप iPhone XR को यूज़ कर रहे हो और यूज़ करते करते काफ़ी टाइम हो चुका है, क्योंकि बैटरी बैकअप जो है वो सबसे ज़्यादा मेन रहता है हर एक अपडेट में। क्योंकि जब से iOS 17 को एप्पल ने लॉन्च करा है तब से एक ही इशू देखने को मिल रहा है, बैटरी बैकअप अच्छा नहीं है। क्या इस अपडेट में आपको बढ़िया बैटरी बैकअप रिसीव होगा या नहीं, इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं गाइज आज के इस वीडियो को। सबसे पहले आप इस अपडेट का साइज़ चेक कर सकते हो, 577.1 MB इसका साइज़ मेरे को iPhone XR के ऊपर रिसीव हुआ है। हर एक डिवाइस के हिसाब से आपको अलग-अलग साइज़ जो है वो रिसीव हुआ होगा। मैंने इस अपडेट को इंस्टॉल किया है 17.2.1 के अपडेट से और यहाँ पर बात करते हैं कुछ नए चेंजेस के बारे में। सबसे पहले आपको नया बिल्ड नंबर देखने को मिल जाता है 21D50, एक नया बिल्ड नंबर 17.3 के अपडेट में एप्पल ने इंक्लूड करा है। पुराने वाले अपडेट में 21C66 था, तो अब वाले अपडेट में चेंज हो चुका है। अब बात करते हैं स्टोरेज की। अपडेट को इंस्टॉल करने से पहले की स्टोरेज देख सकते हो 26.97 GB use हो रखी है 128 GB में से। तो अपडेट करने के बाद की जो स्टोरेज है वो देख लेते हैं कितनी आपको फ्री देखने को मिल रही है। तो आप देख सकते हो 28.34 GB ऑक्यूपाइड हो रखी है। मतलब कि अपडेट को जब मैंने इंस्टॉल किया तो यहाँ पर दो जी बी के आसपास की जो स्पेस है वो और भी ज़्यादा इसने ऑक्यूपाइड कर ली है, फ्री नहीं देखने को मिल रही है स्पेस। तो सिस्टम डेटा भी देख सकते हो 7.58 GB system data हो रखा है। अपडेट करने से पहले सिस्टम डेटा कम था, जैसे ही अपडेट हुआ डिवाइस तो अपडेट के बाद 7.58 GB हो चुका है। सिस्टम डेटा जो है वो iPhone XR के ऊपर इंक्रीज़ हो चुका है, इसीलिए जो स्टोरेज है आपको फ्री होकर देखने को नहीं मिलने वाली है। अब बात आती है यहाँ पर मॉडम फर्मवेयर की, जो कि कनेक्टिविटी से रिलेटेड जो भी अगर आपको इशू देखने को मिल रहे थे पुराने अपडेट में, उनको एप्पल ने फिक्स कर दिया है, क्योंकि इसमें आपको नया मॉडम फर्मवेयर का जो नंबर है वो देखने को मिलता है। हर एक आईफोन का जो मॉडम फर्मवेयर है वो अलग-अलग रहता है, तो आपके केस में भी ये ज़रूर चेंज हुआ होगा। अब बात करते हैं बैटरी बैकअप और बैटरी हेल्थ की। बैटरी हेल्थ ड्रॉप हुई है या नहीं, तो यहाँ पर बैटरी हेल्थ चार्जिंग पर चलते हैं। 84% आप देख सकते हो। जो 17.2.1 का अपडेट था उसमें 1% मेरी बैटरी हेल्थ ड्रॉप हुई है।
तो इस वाले अपडेट में कोई भी बैटरी हेल्थ ड्रॉप नहीं हुई है। आप बिना किसी प्रॉब्लम के इस अपडेट को अपडेट कर सकते हो, क्योंकि बैटरी हेल्थ सबसे मेन रहती है। तो अगर आपको अपने आईफोन की बैटरी हेल्थ को ड्रॉप नहीं करना है तो पहले से ही चार्ज रखें, उसके बाद ही फिर आप इस नए अपडेट को इंस्टॉल करें। अब बात करते हैं कुछ New features की जो कि आपको iPhone XR पे देखने को मिलने वाले हैं 17.3 के इस नए लेटेस्ट अपडेट में। सबसे पहले एप्पल ने मेंशन किया है स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन के नए फीचर को। जो स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर है वो आप कैसे इनेबल कर सकते हो, कैसे जो स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर है वो काम करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन में आपको तीन ऑप्शन ये अलाउ करता है। तो यहाँ पर जब आप स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन को ऑन करना चाहते हो तो आपको सेटिंग्स में फेस आईडी एंड पासवर्ड के ऊपर टैप करना है, अपने लॉक स्क्रीन के पासकोड को आपने एंटर करना है और स्वाइप अप करो तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का ये ऑप्शन। जैसे ही स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन के इस फीचर के ऊपर टैप करोगे, टर्न ऑन प्रोटेक्शन का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपको इसे ऑन कर देना है। तो यहाँ पर आइए फीचर है, पहले ऑफ था, अब ये ऑन हो चुका है। तो बात करते हैं ये फीचर काम कैसे करता है। मान लो कि आपने इस फीचर को इनेबल कर रखा है और आप कई बार क्या होता है कि दिन में हम बहुत बार अपनी फेस आईडी को यूज़ करते हैं और अपने लॉक स्क्रीन के पासकोड को यूज़ करते हैं आउटडोर्स में भी। और कई बार ऐसा होता है कि कोई साथ वाला बंदा जो है वो आपके पासकोड को देख लेता है लॉक स्क्रीन के। अगर मान लो कि उस बंदे को आपके पासकोड का पता चल गया है, अगर आप उसको अपना फ़ोन भी देते हो या बाई चांस वो चुरा लेता है, तो उस कंडीशन के ऊपर उसको लॉक स्क्रीन का पासकोड पता है बट वो फेस आईडी आपकी यूज़ नहीं कर सकता और ना ही आपके जो पासकोड्स हैं उनको चेंज कर सकता है एप्पल आईडी के, जब आपने स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन के फीचर को ऑन कर दिया एक बार। तो इस फीचर को यूज़ करने के साथ आपका जो डिवाइस है उसकी एप्पल आईडी काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव बन जाती है। इसके साथ अगर वो आपके एप्पल आईडी का पासकोड भी चेंज करना चाहता है, यहाँ पर फेस आईडी की ऑप्शन में अगर वो इस ऑप्शन को डिसेबल भी करेगा तो उसको वन आवर का डिले यहाँ पर बताएगा स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर जो है। अगर आप यहाँ पर टर्न ऑफ के ऊपर टैप करोगे तो ये आपकी फेस आईडी को यूज़ करता है। फेस आईडी उसकी लगेगी नहीं और यहाँ पर ये जो ऑप्शन है वो पासकोड नहीं बताता है, इसलिए ये जो फीचर है आपकी फेस आईडी से ही ओपन होगा, आपको पासकोड नहीं एंटर करना पड़ेगा और वो जो पर्सन है इसको ऑन नहीं कर सकता। अगर वो यहाँ पर स्टार्ट सिक्योरिटी डिले के ऊपर टैप करता है, एक घंटा उसे डिले पड़ेगा इस फीचर को एक्सेस करने के लिए। उसके टाइम के बीच एक घंटे में आप अपनी एप्पल आईडी का पासकोड चेंज कर सकते हो ताकि वो जो पर्सन है आपकी एप्पल आईडी को चेंज ना कर सके और अपने आईफोन के पासकोड्स को भी चेंज कर सकते हो। इस तरीके से ये जो स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर है इस अपडेट में काफ़ी ज़्यादा मेजर फीचर है। यही एक ऐसा फीचर है जो कि इस अपडेट में एप्पल ने काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल प्रोवाइड किया है।
उसके बाद आपको कुछ न्यू वॉलपेपर्स एप्पल ने प्रोवाइड करे हैं। यूनिटी के ये न्यू वॉलपेपर्स हैं। जैसे यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करोगे, कस्टमाइज़ के ऊपर टैप करोगे, लॉक स्क्रीन में जाओगे, यहाँ पर आपको टोटल फाइव कलर्स देखने को मिल जाते हैं इस वॉलपेपर में। जो भी आपको पसंद हो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। मेरे को वैसे ये वाला जो कलर है काफ़ी बढ़िया लगा, ये पर्पल वाला। जब मैं इसको लॉक करता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपको बहुत ही कूल सी एनिमेशन भी दिखाता है। इस तरीके का नया वॉलपेपर सेटअप करने के लिए आपको सेटिंग्स को ओपन करना है, वॉलपेपर पे जाओ और ऐड न्यू वॉलपेपर के ऊपर टैप करके यहाँ पर आपको यूनिटी ब्लूम का ये नया वॉलपेपर का फीचर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो नए फीचर्स आए हैं वो हैं आपकी म्यूज़िक की एप्लीकेशन में। अगर आपने कुछ म्यूज़िक यहाँ पर इंपोर्ट कर रखे हैं तो यहाँ से आप अपने इमोजीज़ के साथ अपने रिएक्शन को सेंड कर सकते हो। वो जो रिएक्शंस हैं उन्हीं के ऊपर काम करते हैं जो कि आप ऑफिशियली अगर म्यूज़िक ऐप को यूज़ करते हो, अगर आपने पीसी में से कोई भी म्यूज़िक यहाँ पर इंपोर्ट कर रखे हैं तो उसके ऊपर ये फीचर काम नहीं करता है। तो कुछ इस तरीके से आपको रिएक्शंस का बटन देखने को मिल जाएगा। ये इमोजीज़ का ऑप्शन है, इसके ऊपर टैप करोगे यहाँ पर आप किसी भी सॉन्ग के ऊपर रिएक्शन सेंड कर सकते हो। जैसे कि आप अपने किसी भी चैट के ऊपर अपने इमोजीज़ के साथ रिएक्शन सेंड करते हो उस तरीके से। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको कोलैबोरेशन का भी बटन देखने को मिल जाता है। जब आप यहाँ पर अपडेट करोगे कोलैबोरेशन ऑन प्लेलिस्ट, कोलैबोरेशन के साथ आप अपने फ्रेंडशिप्स को यहाँ पर इनवाइट कर सकते हो, अपने किसी भी म्यूज़िक में रिएक्ट कर सकते हो और यहाँ पर अपने म्यूज़िक को री ऑर्डर कर सकते हो, चेंज वगैरह कर सकते हो अपने प्लेलिस्ट में कुछ भी। उसके बाद आपके फीचर में ऐड ऑन करा गया है वो है आपकी एयरप्ले में। यहाँ पर आपको बैक जाना है और यहाँ पर जनरल पे टैप करके एयरप्ले एंड हैंड ओवर के ऊपर टैप करो। एयरप्ले रिसीवर का एक नया बटन एप्पल ने ऐड ऑन कर दिया है, जिसके साथ अगर आप किसी होटल वगैरह में जाते हो तो वहाँ पर अगर उनके पास बढ़िया क्वालिटी के टीवी होंगे तो वो जो फीचर्स हैं अगर उनमें अवेलेबल होगा तो आप उसको डायरेक्टली स्कैन कर सकते हो। इस स्कैनर की मदद से अपने कैमरा को ओपन करोगे तो सिंपली आप यहाँ से स्कैन कर सकते हो, उसको एक्सेस कर सकते हो अपने कार प्ले में, अपने एयरप्ले में। इस तरीके का ऑप्शन आपको यहाँ पर शो करेगा, आप उसको कनेक्ट कर पाओगे ईजिली। और यहाँ पर आप पासकोड भी एंटर कर सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो फीचर है आपका एप्पल विजन प्रो को भी सपोर्ट करता है। मान लो कि आपके पास एप्पल विजन प्रो है तो उस केस में अगर आप उसमें कोई भी कंटेंट वगैरह वॉच कर रहे हो उसको आप स्ट्रीम कर सकते हो अपने आईफोन के ऊपर डायरेक्टली। आपको इसे एवरीवन के ऊपर सेट करना है और आप गुड टू गो हो। उसके साथ आप डायरेक्टली जो भी आप देखोगे एप्पल विजन प्रो में उसको आप स्ट्रीम कर पाओगे अपने आईफोन के ऊपर, शेयर कर पाओगे उस कंटेंट को। उसके बाद आपको जनरल पे जाना है और यहाँ पर आपको एप्पल केयर एंड वारंटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने एप्पल प्रोडक्ट्स की वारंटी वगैरह को चेकआउट कर सकते हो। और जो आईफोन 14 और 15 सीरीज़ हैं उनमें एप्पल ने क्रैश डिटेक्शन मोड को और भी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करा है। तो ये कुछ न्यू फीचर्स आपको iPhone XR के ऊपर रिसीव होने वाले हैं iOS 17.3 के नए लेटेस्ट अपडेट में।
तो ये जो अपडेट है आने वाले वीडियोस में इसका कंप्लीट रिव्यू आपको देखने को मिल जाएगा कि ये अपडेट आपको iPhone XR पे इंस्टॉल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो तब तक के लिए अपने चैनल को जो सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.